हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? तो आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं aloo chana chaat, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार मज़ेदार है, बहुत ही डिलीशियस है और बनाना बहुत ही आसान है। और ये रमज़ान स्पेशल है, आप इसे इफ्तारी में बनाकर खाएं और ये काफ़ी हेल्दी है और काफ़ी मज़ेदार भी है, बहुत चटपटी भी है। तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को पूरा देखें बिल्कुल आखिर तक, और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने दो कप स्प्राउट किया हुआ चना ले लिया है। इसको भिगोकर हमने स्प्राउट कर लिया था इस तरीके से, तो ये काफ़ी हेल्दी हो जाता है। तो एक प्रेशर कुकर हमने ले लिया है, इसमें हम चना डाल देंगे और दो मीडियम साइज़ के हम इसमें आलू डाल देंगे और लगभग डेढ़ कप हम इसमें पानी डाल देते हैं और इसको हम बॉईल करेंगे। तो इसको हम कवर करके इसका ढक्कन लगाकर दो सीटी आने तक इसको हम अच्छी तरीके से उबाल लेंगे। और दो सीटी हो चुके हैं और चना हमारा अच्छी तरीके से उबल चुका है, बॉईल हो चुका है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से चना चना हमारा कुक हो चुका है। तो आलू को हम निकाल लेते हैं और इसको छील कर हम छोटे छोटे क्यूब में इसको कट कर लेंगे और चने का पानी जो है उसको भी हम छान लेंगे अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर एक पैन हमने लिया है, पैन को हमने गरम करने को रखा हुआ है। पैन में हम दो टेबलस्पून तेल डालेंगे और तेल को हम अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसमें हम डाल देंगे तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और हरी मिर्च को अच्छी तरीके से हम तेल में फ्राई कर लेंगे। और फ्राई की हुई हरी मिर्च बहुत ही अच्छी लगती है। तो एक टेबलस्पून हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको भी हम चलाते हुए अच्छी तरीके से भून लेंगे, तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। तो अब हम इसमें डाल देंगे उबले हुए चने, जो हमने पानी छान कर इसको रखा हुआ था उसको हम डाल देंगे और चने को हम अच्छी तरीके से अदरक लहसुन के साथ और तेल में अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। और फ्राई किए हुए चने का टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो चलाते हुए हम इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे, फ्राई कर लेंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर। सारे पाउडर मसाले हमने इसमें डाल दिए हैं और चने के साथ अच्छी तरीके से इसको भी हम भून लेंगे ताकि जो सारे मसाले हैं चने पर अच्छी तरीके से कोट हो जाएं। और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं नमक swaad anusaar. आप चाहें तो इसमें काला नमक भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरीके से इसको हमने चलाते हुए भून लिया है चने को और सारी चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स हो चुकी हैं। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे।
तो गैस को हमने बंद कर दिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे उबले हुए आलू। आप चाहें तो आलू को मैश करके भी डाल सकते हैं। हमने इसको यहाँ पर क्यूब में कट किया है और चने में इसको हमने थोड़ा सा मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम टमाटर, बीज निकाल कर इसको हमने बारीक कट कर लिया था। और एक प्याज हमने ले लिया था, इसको भी हमने चॉप कर लिया अच्छी तरीके से, बारीक काट लिया है। और पुदीना के पत्ते और धनिया के पत्ते बारीक कटी हुई हमने इसमें डाल दिया है। और इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही बढ़िया chana chaat बनकर तैयार हो रही है। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाएं। तो सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक नींबू का रस। बीज निकाल कर अच्छी तरीके से नींबू को निचोड़ लें। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है नींबू का चाट में। तो नींबू को हमने डाल लिया है और अब हम डालेंगे आधा टीस्पून चाट मसाला पाउडर। चाट मसाला का भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, तो जब भी जो भी चाट बनाए तो उसमें ज़रूर डालें। और नमक हम थोड़ा सा और ऊपर से डाल देते हैं, अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालें। तो सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। तो हमारा aloo chana chaat बनकर तैयार है, बहुत ही मज़ेदार। तो चलिए अब हम इसको सर्व करेंगे। तो यहाँ पर हमने दो बाउल में हमने यहाँ पर chana chaat को सर्व किया है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं ये aloo chana chaat की रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।